हेलो फ्रेंड्स, हमने अपनी लास्ट वीडियो में समावेशी शिक्षा के बारे में पढ़ा, जिसमें हमने पढ़ा कि समावेशी शिक्षा ऐसी शिक्षा को कहते हैं जिसमें विशिष्ट बालक और समान बालकों को एक ही विद्यालय में या एक ही शिक्षा संस्थान में बिना किसी भेदभाव के शिक्षा दी जाती है। ठीक है, तो हमने दो चीज़ें पढ़ी थी, एक विशिष्ट बालक और दूसरा सामान्य बालक। तो आज के वीडियो में हम विशिष्ट बालकों के बारे में पढ़ेंगे कि विशिष्ट बालक कौन होते हैं, इनकी विशेषताएँ क्या हैं, इनकी आवश्यकताएँ क्या होती हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ हम देख लेते हैं। प्रत्येक विद्यालय में शिक्षा प्राप्त करने के लिए सामान्य बालकों के अलावा कुछ ऐसे बालक भी आते हैं जिनकी अपनी कुछ मानसिक विशेषताएँ होती हैं। इनमें से कुछ मंदबुद्धि, कुछ पिछड़े हुए, कुछ शारीरिक दोषों वाले बालक तथा कुछ प्रतिभाशाली बालक होते हैं। इन्हें विशिष्ट बालक कहते हैं या अपवादात्मक बालक कहते हैं। ठीक है, तो समझ में आ गया होगा कि विशिष्ट बालक किसे कहा जाता है। कि आपको पता कि आपका जो विद्यालय है, जैसे आप D.El.Ed कर रहे हैं, तो उसमें तो हर तरीके के छात्र आते हैं, सामान्य बालक भी होते हैं जो आपके जैसे होंगे। ठीक है, हो सकता है कुछ विकलांग भी आते हों, कुछ ऐसे भी हो जो बहुत ज़्यादा होशियार हो पढ़ने में, एक ही बार पढ़ते हैं सारी चीज़ें उन्हें क्लियर हो जाती हैं। कुछ ऐसे भी होंगे जो कई बार पढ़ते हैं लेकिन फिर भी उतने अच्छे मार्क्स उनके नहीं आते। ठीक है, तो हर तरीके के बालक देखने को मिलते हैं। तो जो अलग तरीके के बालक देखने को मिलते हैं जो सामान्य नहीं होते, ठीक है, उन्हें हम विशिष्ट बालक कहते हैं। ठीक है, चाहे इसमें आपके विकलांग बालक भी आते हैं, मंदबुद्धि बालक भी आते हैं, बहुत ज़्यादा प्रतिभाशाली जो होते हैं वो भी आते हैं, हर तरीके के बालक आते हैं इसमें। ठीक है, तो प्रत्येक विद्यालय में शिक्षा प्राप्त करने के लिए समान बालकों के अलावा कुछ ऐसे बालक भी आते हैं जिनकी अपनी कुछ मानसिक विशेषताएं होती हैं। इनमें से कुछ मंदबुद्धि, कुछ पिछड़े हुए, कुछ शारीरिक दोषों वाले तथा कुछ प्रतिभाशाली होते हैं। इन्हें विशिष्ट बालक कहते हैं। अब हम विशिष्ट बालकों की विशेषताएं देख लेते हैं। तो पहला है कि विशिष्ट बालक शारीरिक, मानसिक, सामाजिक तथा भावात्मक रूप से एक दूसरे से पूर्णतः भिन्न होते हैं। ठीक है, जो विशिष्ट बालक होते हैं वो होते क्या है कि वो शारीरिक रूप से एक दूसरे से भिन्न होते हैं। ठीक है, तो शारीरिक रूप से मतलब क्या है कि जैसे आप सामान्य आपके हाथ पर सारे काम कर रहे हैं, वो हो सकता है विकलांग हो तो शारीरिक रूप से भिन्न हो गए। मानसिक रूप से कैसे कि हो सकता है वो मंद हो या बहुत ज़्यादा प्रतिभाशाली हो, ठीक है, तो मानसिक रूप से भिन्न हो जाते हैं। सामाजिक रूप से और भावात्मक रूप से कैसे कि हो सकता है कि वो समाज में जल्दी घुल मिल ना पाते हो। जैसे कुछ बच्चे आपने देखे होंगे वो उनके जल्दी दोस्त नहीं बनते, ठीक है, वो खुद अपने आप बातें नहीं करते, इंट्रोवर्ट होते हैं, ठीक है, अंतर्मुखी होते हैं, तो ऐसे बालक भी इसी में आते हैं। ठीक है, तो कहा गया कि विशिष्ट बालक जो होते हैं वो शारीरिक, मानसिक, सामाजिक तथा भावात्मक रूप से एक दूसरे से पूर्णतः भिन्न होते हैं। दूसरा है कि इनकी समझने की शक्ति सामान्य बालकों से भिन्न होती है। ठीक है, जो विशिष्ट बालक होते हैं इनकी समझने की शक्ति बहुत ज़्यादा भिन्न होती है, या तो बहुत ज़्यादा धीरे समझते हैं ये चीज़ों को या बहुत ज़्यादा जल्दी समझ लेते हैं। ठीक है, तीसरा पॉइंट है कि ये समान बालकों की तुलना में कम से कम अधिक गुणों वाले होते हैं, मतलब कम या अधिक गुणों वाले होते हैं। तो सीधी सी बात है, अगर मंद होंगे तो काफ़ी कम क्वालिटीज़ होंगी इनमें। ठीक है, हो सकता है बहुत सारी, बहुत कम क्वालिटीज़ हो या बहुत ज़्यादा क्वालिटीज़ हो। ठीक है, प्रतिभाशाली होंगे तो काफ़ी चीज़ें जल्दी कर लेते होंगे। ठीक है, ये हो गया। इनके पालन पोषण एवं शिक्षा दीक्षा के लिए विशेष प्रबंध की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, तो पालन पोषण के लिए क्या है, अगर कोई विकलांग है तो थोड़ा और केयर करनी पड़ती है उसकी। शिक्षा दीक्षा के लिए क्या कि अगर मान लिया मंद बुद्धि बालक है तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा क्लासेस देनी पड़ेंगी, उसे अलग से समझाना पड़ेगा, ठीक है। अगर वो मान लिया कान से कम सुन पाता है या कम देख पाता है तो आपको थोड़े और अच्छे से बताना पड़ेगा, टेप रिकॉर्डर की सहायता से, प्रोजेक्टर की सहायता से, ठीक है, इन चीज़ों की मदद लेनी पड़ेगी। तो विशेष प्रबंध करने पड़ते हैं। फिर क्या है कि इनका जीवन के प्रति नकारात्मक दृष्टिकोण होता है, तो यहाँ पर सकारात्मक और नकारात्मक दोनों हो जाएगा। देखिए नकारात्मक जैसे नेगेटिविटी किसके अंतर्गत ज़्यादा होगी, जो थोड़ा सा वीक होगा पढ़ने में, जो मंद बुद्धि बालक होते हैं वो थोड़े ज़्यादा नेगेटिव होते हैं, वो चीज़ों को थोड़ा गलत तरीके से लेते हैं या थोड़ा ज़्यादा ही नेगेटिव पॉइंट को लेते हैं, ठीक है। जबकि क्या कि अगर प्रतिभाशाली बालक है तो वो हर चीज़ को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव लेगा, ठीक है, उसे लगेगा ये तो बहुत छोटी सी चीज़ है, ये तो आराम से हो जाएगी, ठीक है। तो बुद्धि का भी फ़र्क पड़ता है, तो इसलिए कहा गया कि इनके जीवन के प्रति नकारात्मक और सकारात्मक दोनों दृष्टिकोण होता है। इनका आईक्यू नब्बे से कम या 110 से ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये भी एक विशेषता है कि अगर नब्बे से कम किसका आईक्यू होगा, जो मंद बुद्धि बालक होंगे, जड़ बुद्धि, हीन बुद्धि या कह सकते हैं मूढ़ बुद्धि या जड़ बुद्धि, ये सारे आते हैं नब्बे से कम आईक्यू वाले में, ठीक है। बुद्धि लब्धि कहते हैं आईक्यू को, आपको पता होगा। और 100 से ज़्यादा किसकी आईक्यू होती है, तो जो प्रतिभाशाली बालक होते हैं उनका जो आईक्यू होता है वो 110 से ऊपर होता है। इसलिए कहा गया कि इनका जो आईक्यू है वो या तो 90 से कम होगा या 110 से ज़्यादा होगा, क्योंकि 90 से 110 के बीच में सामान्य बालक का आईक्यू आता है, ठीक है, बुद्धि लब्धि आती है। तो ये इनकी विशेषताएं हो जाएंगी विशिष्ट बालकों की। अब हम विशिष्ट बालकों का वर्गीकरण देख लेते हैं। इन्हें चार तरीके से बांटा गया है। पहला शारीरिक रूप से विशिष्ट बालक, फिर मानसिक रूप से विशिष्ट बालक, फिर शैक्षिक रूप से विशिष्ट बालक और सामाजिक रूप से विशिष्ट बालक, ठीक है। तो विशिष्ट बालकों का जो वर्गीकरण है वो चार आधार पर किया गया है, शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, शैक्षिक रूप से और सामाजिक रूप से। अब इनके अंतर्गत भी कई चीज़ें बांटी गई हैं, जैसे शारीरिक रूप से बांटा तीन भागों में कि पहले सांवेदिक रूप से विकलांग, फिर गति रूप से विकलांग और बहुल विकलांग, तीन भागों में बांटा है। तो देखिए सांवेदिक रूप से विकलांग में वो आ जाएंगे जो जन्म से अंधे हैं, जैसे जन्मांध, गूंगे हैं जो जन्म से, ठीक है, या जो बहुत ऊंचा सुनते हैं या बहुत कम देख पाते हैं, ठीक है, ऐसे लोग आते हैं सांवेदिक रूप से विकलांग में। गति रूप से विकलांग में ऐसे लोग आते हैं, ऐसे रूप से ऐसे विकलांग जिनकी गति कम हो जाए, ठीक है, जैसे उन्हें पोलियो मार गया हो या लकवा मार गया हो। तीसरे हैं बहुल विकलांग, जब एक से अधिक सारी निरोगताएँ पाई जाएँ तो उसे कहा जाता है बहुल विकलांग, मतलब एक से अधिक अंगों से वो विकलांग हो तो उसे बहुल विकलांग कहेंगे हम। फिर दूसरा है आपका मानसिक रूप से विशिष्ट बालक। अब मानसिक रूप से विशिष्ट बालक में कौन है, इसे भी तीन भागों में बांटा है। पहला प्रतिभाशाली बालक, फिर सृजनात्मक बालक और तीसरे मंद बुद्धि बालक। तो प्रतिभाशाली वही हो गए जिनका आईक्यू 120 से ऊपर होगा, ठीक है, बहुत जल्दी चीज़ों को समझ लेते हैं, बहुत जल्दी कार्य कर लेते हैं। सृजनात्मक बालक में क्रिएटिव बालक आ जाएंगे, बहुत ज़्यादा अच्छी क्रिएटिविटी इनके अंतर्गत पाई जाएगी, पेंटिंग बहुत अच्छी बना लेंगे, आर्ट बहुत अच्छी होगी इनकी, मतलब कहानियाँ वगैरह बहुत अच्छे से लिख लेंगे, म्यूजिशियन होंगे, ये सारे आ जाते हैं सृजनात्मक में। मंदबुद्धि बालक जिनका आईक्यू जो होगा वो नब्बे से कम होगा, वो मंदबुद्धि बालक आ जाएंगे, ठीक है। तो ये मानसिक रूप से विशिष्ट बालक हो गए। फिर है शैक्षिक रूप से विशिष्ट बालक, इन्हें भी तीन भागों में बांटा गया है कि शैक्षिक रूप से समृद्ध बालक जो पढ़ने अढ़ने में ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, ठीक है। दूसरा है शैक्षिक रूप से पिछड़े बालक, जो शैक्षिक रूप से बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए होते हैं, नई चीज़ों को समझ पाते जल्दी। फिर है संप्रेषण बाधित, संप्रेषण बाधित से मतलब है कम्युनिकेशन जिनका ठीक नहीं होता, सही से बोल नहीं पाते, सही से सुन नहीं पाते, ठीक है, तो ऐसे बालक आ जाते हैं।
तीसरी कैटेगरी में। अब सामाजिक रूप से जो विशिष्ट बालक हैं, इन्हें भी चार भागों में बांटा गया है। पहला है समस्यात्मक बालक, दूसरे हैं वंचित बालक, तीसरे हैं बाल अपराधी और तीसरे हैं तिरस्कृत बालक। समस्यात्मक बालक में ऐसे बालक आते हैं जो बहुत जल्दी समस्या क्रिएट कर देते हैं। आप कहीं भी ले जाएं, आपने देखा विद्यालय में कुछ बालक ऐसे होते हैं जो शोर शराबा करते रहते हैं, पढ़ते नहीं हैं, ना पढ़ने देते हैं, ठीक है, वो समस्यात्मक बालक में आ जाएंगे। वंचित बालक में वो आ जाते हैं जो वंचित हैं, जिनके पास संसाधन नहीं है, मम्मी पापा नहीं है, ठीक है, घर बार नहीं है, तो वंचित बालक में आ जाते हैं। तीसरा है कि बाल अपराधी। बाल अपराधी में ऐसे आते हैं जो छोटे बालक होते हैं और उन्होंने कोई अपराध कर दिया हो तो उन्हें बाल अपराधी कहते हैं। फिर तिरस्कृत बालक, जिनके माता पिता ने अपने बच्चों को छोड़ दिया हो तो वो तिरस्कृत बालक के अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक है। तो ये समाज से कटे हुए होते हैं, ठीक है, इसलिए कहा गया कि सामाजिक रूप से जो विशिष्ट बालक होते हैं उनमें चार कैटेगरी जो हैं वो ये हैं: समस्यात्मक बालक की, वंचित बालक की, बाल अपराधी की और तिरस्कृत बालक की, ठीक है। तो वर्गीकरण आपने देख लिया, चार आधार पर किया गया था, उनके अंदर कुछ चीज़ें बताई गई, जैसे शारीरिक रूप से तीन भागों में बांटा हमने, मानसिक रूप से तीन भागों में, शैक्षिक रूप से जो विशिष्ट बालक थे इन्हें तीन भागों में बांटा और सामाजिक रूप से विशिष्ट बालकों में चार चार रूपों में बांटा है, ठीक है, चार भागों में बांटा है। अब हम देख लेते हैं विशिष्ट बालकों की शिक्षा, एजुकेशन फॉर एक्सेप्शनल स्टूडेंट्स, ठीक है, कि कैसे हमें विशिष्ट बालकों को शिक्षा देनी है, क्या चीज़ें हैं। तो पहला पॉइंट है कि बच्चा जिस गति से सीख रहा है और सीखना चाहता है उसे उसी प्रकार का अधिगम प्रदान किया जाए, ठीक है। अगर आप विशिष्ट बालकों को पढ़ा रहे हैं तो आपको कैसे सिखाना है कि जिस गति से वो सीख पाता है चीज़ों को, उसी गति से आपको सिखाना है, ठीक है। दूसरा है कि विशिष्ट बालकों को शिक्षा उनकी व्यक्तिगत विशेषताओं से मिलती जुलती दें ताकि बच्चा रुचि लेकर सीख पाए, ठीक है। मान लिया उसमें कोई ना कोई कमी है, ठीक है, जो उसकी व्यक्तिगत विशेषताएं हैं उसी के आधार पर आपको शिक्षा भी देनी है ताकि वो क्या करेगा, थोड़ा इंटरेस्ट लेके चीज़ों को पढ़ेगा, सीखेगा। तीसरा पॉइंट है कि विशिष्ट बालकों की शिक्षा के लिए विभिन्न संस्थाओं की स्थापना की जाए, ठीक है। जो विशिष्ट बालक हैं उनके लिए क्या करना है आपको, उनकी शिक्षा के लिए विभिन्न संस्थाओं की स्थापना करनी है, ठीक है। जैसे मान लिया कोई बच्चे हैं जो सही से नहीं देख पाते चीज़ों को, तो आपको क्या करना है कि एक संस्था बनानी है जिसमें सारे उसी कैटेगरी के बच्चे होंगे, ठीक है, जो ज़्यादा नहीं देख पाते या कम देख पाते हैं या बिल्कुल नहीं देख पाते, ठीक है, उन्हें शिक्षा प्रदान की जाए, क्योंकि उसमें वैसी संसाधन आप रखेंगे, टेप रिकॉर्डर वगैरह या कुछ ब्रेल लिपि का यूज़ करेंगे, उनके माध्यम से आप सिखाएंगे उन्हें। तो ये होता है कि विशिष्ट बालकों की शिक्षा के लिए आपको क्या करना है, विभिन्न संस्थाओं की स्थापना करनी है।
फिर नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत सरकार के द्वारा इन बालकों की शिक्षा मुफ्त रखनी चाहिए, मुफ्त पुस्तक वितरण, छात्रवृत्ति की व्यवस्था की जानी चाहिए। मतलब जो इंडियन गवर्नमेंट है वो क्या करे कि ऐसे जो बालक हैं, जो विशिष्ट बालक हैं, उनकी जो शिक्षा है उसे पूर्णतः फ्री कर दें, ठीक है, कोई भी शुल्क ना लिया जाए उनसे, उन्हें पुस्तकें फ्री में दी जाएँ और उन्हें स्कॉलरशिप भी दी जाए, ठीक है, इसकी भी व्यवस्था इंडियन गवर्नमेंट को करनी है। नेक्स्ट पॉइंट है कि विशिष्ट बालकों को औपचारिक शिक्षा से पूर्व किसी विशिष्ट शिक्षा केंद्र जैसे कि आंगनवाड़ी आदि में शिक्षा दिलवानी चाहिए। कहने का मतलब है जितने भी विशिष्ट बालक हैं आप उन्हें औपचारिक शिक्षा जो देते हैं, जो विद्यालय में शिक्षा देते हैं, उससे पहले आपको क्या करना है, जो विशेष शिक्षा केंद्र है जैसे कि आंगनबाड़ी या कोई और, उसमें पहले आप शिक्षा दें ताकि बच्चे जो हैं उसके अनुकूल बन सकें, जो औपचारिक शिक्षा है, ठीक है, अपने आप को समायोजित कर सकें, ठीक है। इसके बाद आप विद्यालय में उन्हें शिक्षा दिलाएं ताकि वो पूर्णतः सही से सीख पाएँ चीज़ों को। नहीं तो वो क्या करेंगे, अगर डायरेक्ट आप औपचारिक शिक्षा दिलाएंगे, स्कूल भेजेंगे, तो हो सकता है वो समायोजन ना कर पाएँ और थोड़े दिन में विद्यालय को छोड़ दें।
ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि विशिष्ट स्कूलों की स्थापना करनी है आपको, विभिन्न योग्य अध्यापकों की नियुक्ति करनी है, फिर है कि विशेष पाठ्यक्रम का निर्माण करना है इनके लिए और विशेष शिक्षण विधियों का भी प्रयोग करना है, इनके माध्यम से इन बच्चों को सिखाना है। तो ये सात पॉइंट है, आप चाहें तो सातवें पॉइंट में चार पॉइंट्स और बना सकते हैं कि विशेष स्कूलों की स्थापना की जाए, इनके लिए विभिन्न योग्य जो अध्यापक हैं उनकी नियुक्ति की जाए, विशेष पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाए और विशेष शिक्षण विधियों का प्रयोग किया जाए। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स हैं जिनके आधार पर आपको क्या करना है, विशिष्ट बालकों की शिक्षा देना है। ठीक है, तो ये हो गया एजुकेशन फॉर एक्सेप्शनल स्टूडेंट। अब हम देख लेते हैं विशिष्ट बालकों की शिक्षा व्यवस्था में ध्यान रखने योग्य बातें कि अगर आप विशिष्ट बालकों को शिक्षा दे रहे हैं तो आपको कौन सी बातें ध्यान में रखनी है। पहला ये कि उनकी रुचियों को ध्यान में रखना चाहिए। ठीक है, जो बच्चे हैं विशिष्ट बालक हैं उनकी जो रुचियाँ, जो उनके इंटरेस्ट हैं उसको आपको ध्यान में रखना है। दूसरा कि उनकी स्वयं की आवश्यकताओं को आपको ध्यान में रखना चाहिए। ठीक है, कि उनकी आवश्यकता क्या है, वो क्या चाहते हैं, वो किस फील्ड में जा सकते हैं, क्या वो मतलब करना चाहते हैं। ठीक है, तो उनकी आवश्यकता जो है उसे आपको ध्यान में रखना है। तीसरा कि शिक्षा व्यवस्था जो आप कर रहे हैं वो गांव और शहर दोनों स्थानों पे की जाए। ठीक है, क्योंकि ऐसे बालक जो है वो गांव में भी पाए जाते हैं और शहरों में भी पाए जाते हैं। ठीक है, अब आपने मान लिया शहर में कर दी तो गाँव के बच्चों को आप शहर तो नहीं ले जा सकते। ठीक है, तो इसलिए कहा गया कि शिक्षा व्यवस्था गाँव एवं शहर दोनों स्थानों पर की जाए। नेक्स्ट पॉइंट है कि अच्छी निर्देशन सेवा की व्यवस्था की जाए। ठीक है, ऐसी सेवाओं की व्यवस्था की जाए ताकि वो उन्हें अच्छे से निर्देशन मिल सके। ठीक है, आप बच्चों को जो निर्देश देना चाहते हैं वो समझ सकें। ठीक है, चाहे वो इंटरनेट के माध्यम से आप निर्देश दें, ठीक है, या लाउड स्पीकर के माध्यम से, मतलब ऐसी अच्छी सेवा होनी चाहिए निर्देशन की। ठीक है, फिर नेक्स्ट पॉइंट है कि विशिष्ट बालकों के शिक्षकों के लिए भी प्रशिक्षण की व्यवस्था की जाए। मतलब जो विशिष्ट बालक हैं इनके जो शिक्षक होते हैं, ठीक है, जो टीचर्स इन्हें पढ़ाएंगे उनके लिए भी प्रशिक्षण की व्यवस्था की जाए, क्योंकि सारे टीचर्स इनको नहीं पढ़ा सकते। ठीक है, इनके लिए विशेष प्रशिक्षण की व्यवस्था चाहिए। फिर लास्ट पॉइंट है कि विशेष शिक्षा का मुख्य उद्देश्य विद्यार्थियों को समान विद्यार्थियों की तरह विकसित किया जाना है। ठीक है, जो विशिष्ट शिक्षा है इसका उद्देश्य क्या है कि इन्हें उस तरीके से विकसित करो जो विशिष्ट बालक हैं, ताकि वो समान विद्यार्थियों की तरह विकसित हो सके। ठीक है, उनका विकास हो हो सके। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं कि विशिष्ट बालकों की शिक्षा में कौन-कौन सी चीज़ों को ध्यान रखना है, तो इन सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है।
विशिष्ट बालकों का वर्गीकरण तो हमने देख ही लिया था कि चार आधार पर किया गया था, सामाजिक, मानसिक, ठीक है, इन मतलब चार आधार थे, उसके आधार पर हमने वर्गीकरण किया था विशिष्ट बालकों का। तो अब हम विशिष्ट बालकों के प्रकार देख लेते हैं। ठीक है, जो वर्गीकरण किया उसके आधार पर जो अंदर अंदर जो अपने देखे थे, ठीक है, जिसमें विकलांग देखने को मिल रहा था आपको, समस्यात्मक, बाल अपराधी सारे देखने को मिल रहे थे। अब इनको मैंने एक अलग जगह लिख दिया है। ठीक है, अगर आप सीधे सीधे लिखना चाहें तो ऐसे सीधे लिख सकते हैं कि विशिष्ट बालकों के प्रकारों में कौन कौन से आ जाते हैं, तो प्रतिभाशाली बालक आ जाते हैं, इन्हें भी विशिष्ट बालक कहा जाता है। मानसिक रूप से जो पिछड़े बालक होते हैं इन्हें भी विशिष्ट बालक कहा जाता है। जो विकलांग बालक होते हैं इन्हें भी विशिष्ट बालक कहा जाता है। समस्यात्मक बालक को जो होते हैं उन्हें भी विशिष्ट बालक कहा जाता है। सृजनात्मक बालक जो होते हैं, जो क्रिएटिव होते हैं काफ़ी, इन्हें भी विशिष्ट बालक कहा जाता है। जो खिलाड़ी बालक होते हैं, अब खिलाड़ी बालक कैसे, मतलब जो बहुत अच्छा खेल लेते हैं। आपको पता कि सब व्यक्ति खिलाड़ी नहीं बन सकते ना, जैसे क्या है कि सब रोहित शर्मा नहीं बन सकते, विराट कोहली नहीं बन सकते, तो वही कहा गया है
कि जो खिलाड़ी बालक हैं वो भी विशिष्ट होते हैं, बाल अपराधी जो होते हैं सभी अपराध नहीं करते, ठीक है, छोटे बच्चे कभी अपराध करते हैं, नहीं करते हैं, कुछ ही करते हैं, तो उन्हें बाल अपराधियों को भी विशिष्ट बालक कहा गया है। तिरस्कृत बालक जो होते हैं जिनके मम्मी पापा उन्हें छोड़ देते हैं, ठीक है, तो ये भी सारे नहीं होते, तो इन्हें भी विशिष्ट बालक की श्रेणी में रखा गया है। और फिर है आपका कुसमायोजित बालक, ठीक है, मतलब जो समायोजन नहीं कर पाते समाज के साथ, ठीक है, कुछ बालक होते हैं बहुत कम बोलते हैं, दूसरों से मतलब नहीं रखते, ठीक है, ज़्यादा निकलते नहीं हैं बाहर, समाज में नहीं आते, बातचीत नहीं करते, तो ऐसे बालक भी विशिष्ट बालक की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। तो अगर विशिष्ट बालकों के प्रकार पूछे हैं तो आप इन सारे पॉइंट्स को लिख सकते हैं, ठीक है, ऐसी लाइन वाइन बना के बता देना, ठीक है, पेज भी भर जाएगा और आप बता भी देंगे, अच्छा भी लगेगा थोड़ा सा, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स हो जाएंगे। तो ये टॉपिक आपका जो विशिष्ट बालक का है वो यहीं पे कंप्लीट होता है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.